अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. I hope आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और सेहत व तंदुरुस्ती के साथ होंगे। आज हम आपके लिए बहुत ही लो कॉस्ट और सिंपल सा white matar pulao की रेसिपी लेके आए हैं। यूट्यूब पे आपने इतनी लो कॉस्ट matar pulao की रेसिपी अभी तक नहीं देखी होगी। हम रेगुलर चावलों से बहुत ही मज़ेदार सा और बहुत ही लो कॉस्ट में white matar pulao बनाएंगे। तो चलिए फिर हम अपनी रेसिपी की तरफ आते हैं, रेसिपी शुरू करते हैं। Matar pulao बनाने के लिए हमने ये पैन में ऑयल डाला हुआ है। ये एक प्याली ऑयल था, इसके अंदर हमने एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और ये कुछ गरम मसाला है, सफ़ेद ज़ीरा, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी और बड़ी इलायची थी। और ये आधे किलो मटर हैं छिले हुए, इसके अंदर हमने एक पाव आलू भी डाले। मटरों को अदरक लहसुन में अच्छे तरीके से भून लेना है। अब इसके अंदर हमने ये पाँच छः हरी मिर्चें डाली हैं, इनको बीच में से हमने कट कर दिया था और दो दरमियाने साइज़ के टमाटरों को भी डाल दिया है और एक चाय का चम्मच इसके अंदर धनिया पाउडर डाला है और आधा चाय का चम्मच ज़ीरा पाउडर। ये तमाम चीज़ें डाल के मटरों में अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। इसके अंदर हम लाल मिर्चें नहीं डालेंगे। एक खाने का चम्मच इसके अंदर नमक डाला है। White matar pulao बना रहे हैं हम, इसलिए इसके अंदर हम लाल मिर्चें नहीं डाल रहे हैं। अब हम पैन को कवर कर देंगे ताकि मटर और आलू गल जाए। तकरीबन दस मिनट तक हमने इनको मीडियम फ्लेम पे छोड़ दिया था। लेकिन दस मिनट के बाद टमाटर अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। हम रेगुलर चावल इस्तेमाल कर रहे हैं तो ज़्यादातर रेगुलर चावल जो होते हैं इसके अंदर स्टार्च बहुत होता है। अब ये इसके अंदर हम आधा पाव दही डाल लें। दही डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है और इसको मटरों को अच्छे तरीके से भून लेना है। हाँ, तो मैं आपको बताई थी कि रेगुलर चावलों में स्टार्च बहुत होता है, तो हमने इनको भिगो के और पाँच मिनट के लिए इनको बॉईल कर लिया था, फिर इनको ठंडे पानी से धो लिया था। आधे किलो चावल लिए हमने, तो इसके अंदर हमने चार गिलास पानी डाला है। देखें पानी के अंदर बॉयल आ चुका है और चावल हमने पाँच मिनट बॉयल करके और उनको निकाल लिया था और पानी तमाम फेंक के उसके ऊपर से ठंडा पानी डाल दिया था। इस तरह से उनका तमाम स्टार्च निकल चुका है। देखें इस तरह से ये बहुत अच्छे पकेंगे और लगेगा ही नहीं कि ये आपने रेगुलर चावलों से बनाए ये matar pulao। अच्छे तरीके से मटरों में हमने चावलों को मिक्स कर दिया है। अब हम इन पैन को कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए चावलों को पकाएंगे।
देखिए पंद्रह मिनट के बाद पानी ड्राई हो चुका है, थोड़ा सा पानी इसके अंदर है। कलर कितना अच्छा आया है चावलों का, बिल्कुल वाइट हो रहे हैं चावल। अब हम इसको दम पे रखेंगे दस मिनट के लिए, लो फ्लेम पे इनको दम पे रख देना है। और हम इसके, इसमें जो होल था उस पर हमने टूथपिक लगा दिया ताकि जो स्टीम है वो तमाम अंदर ही रहे। दस मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे छोड़ दिया हमने दम पे। देखें दस मिनट के बाद ये सिंपल सा हमारा लो कॉस्ट वाइट matar pulao तैयार हो चुका है। देखें चावल भी हमारे लग ही नहीं रहा है कि ये हमने रेगुलर चावलों से बनाया है matar pulao. बहुत ही मज़ेदार सा ये matar pulao तैयार है। इसको हमने हरे रायते के साथ सर्व किया है। देखें तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार सा बना है ये और बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही कम मसालों से बना है। तो मुझे ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली तमाम रेसिपीज़ आपको आसानी मिल सकें। और मेरे चैनल को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ ज़रूर शेयर किया करें। बहुत ही खुशबूदार सा गरम गरम सा matar pulao तैयार है। हमें अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।